नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज हम बहुत ही अच्छी और इंटरेस्टिंग स्टोरी लेके आए हैं जिससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए अपनी स्टोरी का टाइटल जानते हैं। तो स्टोरी का टाइटल है the fox's cleverness. Fox means होता है लोमड़ी, इनमें अपोस्ट्रॉफी एस लगा है मीन्स लोमड़ी की, क्लेवरनेस मीन्स होता है चतुराई, चालाकी, लोमड़ी की चतुराई, लोमड़ी की चालाकी। तो चलिए अब स्टोरी को हम रीड करते हैं। इस पिक्चर से आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि लोमड़ी के और भैंस के बारे में ये स्टोरी है, मीन्स फॉक्स के और बफेलो के बारे में ये स्टोरी है। तो चलिए अब स्टोरी को पढ़ते हैं। Long long ago, long means लंबा, अगो मीन्स पहले, काफ़ी समय पहले, in a forest, in means में, अ फॉरेस्ट जंगल में, मैनी फॉक्सेस, मैनी मतलब बहुत सारी, फॉक्सेस लोमड़ियाँ, लिव्ड रहती थी, हैप्पीली खुशी खुशी। एक जंगल में काफ़ी समय पहले बहुत सारे लोमड़ी खुशी खुशी रहते थे। वन डे एक दिन, they got way got हो गई, टेरिफाइड, टेरिफाइड मीन्स भयभीत हो गई, डर गई। एज जैसा कि, they did not get उन्होंने नहीं पाया, get they did not get उन्होंने नहीं पाया, एडुकेट फूड, एडुकेट मीन्स पर्याप्त, इनफ भोजन मीन्स उन्हें उनका पेट भरने तक का भोजन उन्हें नहीं मिला। They searched, they means way, searched तलाश की, फॉर प्रे, प्रे मीन्स होता है शिकार के लिए, उन्होंने अपने शिकार के लिए तलाश की, बट परंतु, they did not find, find means पाना, वे लोग नहीं पाई, they did not find anything कुछ भी नहीं पाई, मीन्स अपने पेट भरने के लिए उन्होंने सर्च किया, तलाश की अपने शिकार की, पर उन्होंने कोई भी शिकार नहीं पाया। दे वे थॉट सोची, they would die वे मर जाएंगी, of hunger, they would die means वे मर जाएंगी, ऑफ हंगर, हंगर मीन्स भूख से वे मर जाएंगी, ऑफ मीन्स का, हंगर भूख से वो मर जाएंगी। सो इसलिए, दे वे वेंट गई, फॉर सर्चिंग, फॉर लिए, सर्चिंग मीन्स तलाश में, फूड के मीन्स उन्होंने सोचा कि अगर ऐसे ही उन्हें भोजन नहीं मिला तो वे भूखे ही मर जाएंगी, इसलिए उन्होंने फिर से भोजन की तलाश करना शुरू कर दिया। वाइल जब, रोमिंग, रोमिंग मीन्स होता है घूमना, जब वे घूम रही थी, तलाश कर रही थी, इन the forest जंगल में, they found, they means way, found pi, a huge animal, huge means होता है एक बहुत बड़ा जानवर, उन्होंने एक बहुत बड़ा जानवर पाया। It was a buffalo, buffalo means होता है भैंस, उन्होंने एक भैंस पाई, बफेलो मीन्स उन्होंने एक भैंस पाई। Their happiness उनकी खुशी, न्यू मीन्स जानना, नो बाउंड्स कोई सीमा नहीं, जब उन्होंने भैंस को देखा, बफेलो को देखा, तो उनकी खुशी की सीमा का कोई भी ठिकाना नहीं रहा। मीन्स वो लोग बहुत ज़्यादा खुश हो गई क्योंकि वो बहुत दिनों से भोजन की तलाश कर रही थी। जो लोमड़ियाँ थीं वे भोजन की बहुत दिनों से तलाश कर रही थीं और उन्होंने जब बड़ा सा जानवर देखा तो वे बहुत ही खुश हो गईं। One of the fox said, one of the fox means उन लोमड़ी में से एक लोमड़ी ने कहा, we are fortunate enough, हम लोग, we means हम लोग, फॉर्चुनेट हैं, भाग्यशाली हैं, इनफ पर्याप्त मीन्स हम लोग बहुत ज़्यादा ही भाग्यशाली हैं। We have found, हमने पाया, our pray, हमने अपना शिकार पा लिया। We have found our prey means हम लोगों ने अपना शिकार पा लिया। We are not worried, worried means होता है चिंता करना, हमें अब चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। ऑफ फूड, भोजन की, ऑफ मीन्स का, फूड मीन्स भोजन, नाउ अब हमें भोजन की चिंता करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। इफ़ यदि, we kill अगर हम लोग मारेंगे, we kill the huge animal, इस बड़े से जानवर को मारते हैं, we will get हम लोग पाएंगे, लॉट बहुत सारा, ऑफ फ्लेश मीन्स बहुत सारा मांस पाएंगे, एंड और that would be a good meal, और जो होगा एक अच्छा भोजन होगा, for the next few days, next means आगे के कुछ दिनों के लिए हमारा मीन्स बहुत अच्छा भोजन बन जाएगा। मीन्स कुछ दिनों तक हमें भोजन का बिल्कुल भी प्रबंध नहीं करना पड़ेगा और ये कुछ दिन तक हमारा काम चलेगा। The young fox said, जो युवा फॉक्स था मीन्स जो सबसे छोटा लोमड़ी था, सेड कहा, we will not be successful, हम लोग सक्सेसफुल नहीं होंगे, हम लोग सफल नहीं होंगे। The buffalo is a huge creature, जो भैंस है is a huge creature, बहुत बड़ा जीव है। It is beyond our capacity, ये बियॉन्ड मीन्स परे है, बियॉन्ड मीन्स परे है, our capacity हमारी क्षमता के, कैपेसिटी मतलब क्षमता, हमारी शक्ति से परे है। We are to small, हम लोग बहुत छोटे हैं, टू अटैक हिम, उस पर अटैक करने के लिए, प्रहार करने के लिए। The wise old fox said, बुद्धिमान बूढ़ा लोमड़ी सेड, बुद्धिमान बूढ़ा लोमड़ी ने कहा, इम्पॉसिबल मीन्स असंभव, is a word एक शब्द है, फाउंड जो पाया जाता है, in fools dictionary, fools means होता है मूर्ख के, बेवकूफ़ के, डिक्शनरी में शब्दकोश में। जो बुद्धिमान बूढ़ा लोमड़ी थी उसने कहा कि जो असंभव शब्द है ये सिर्फ बेवकूफ़ मीन्स फुलिश मूर्ख के डिक्शनरी में शब्दकोश में पाया जाता है। कीप पेशेंस, धैर्य रखो, एंड इंटेलेक्ट, इंटेलेक्ट मीन्स होता है बुद्धि, धैर्य और बुद्धि रखो। Then each work, हर काम, ईच वर्क मीन्स हर काम, वुड बी ईजियर, आसान हो जाएगा।
अगर तुम धैर्य रखोगे और थोड़ी सी बुद्धि इस्तेमाल करोगे तो तुम्हारा हर काम इजी हो जाएगा, आसान हो जाएगा। And if we follow it, if यदि वी हम लोग फॉलो करते हैं, पालन करते हैं, it means इसका, पेशेंस और इंटेलेक्ट का, बुद्धि और धैर्य का पालन करते हैं, we must हम लोग अवश्य, बी सक्सेसफुल, बी मीन्स होना, सक्सेसफुल सफल हो जाएंगे। In this attempt, in this attempt मतलब इस प्रयास में, अटेम्प्ट मीन्स प्रयास में। अगर हम अच्छी तरह अपना मन से और पेशेंस रख के इस कार्य को करेंगे तो हम अवश्य ही इसमें सफल हो जाएंगे। The young fox said, जो युवा लोमड़ी था उसने कहा, do you think, क्या आप सोचते हैं, it can be done, यह हो सकता है। It can be done means यह हो सकता है। The old wise fox, बूढ़ा बुद्धिमान लोमड़ी, सेड कहा, कीप पेशेंस, कीप मीन्स रखना, पेशेंस मतलब धैर्य, धैर्य रखो। I will give, मैं दूंगा, I will means मैं दूंगा, गिव मीन्स देना, प्रूफ प्रमाण दूंगा, ऑफ it मैं इसको प्रमाणित करूंगा, मीन्स ये जो मैं कह रहा हूँ इसको मैं तुम लोग के सामने सही करके दिखाऊंगा। सून जल्द ही, the old wise fox, जल्द ही जो बूढ़ा बुद्धिमान फॉक्स जो लोमड़ी थी, गैदर्ड, गैदर्ड मीन्स होता है इकट्ठा करना, ऑल his friends उसने अपने सभी दोस्तों को, फ्रेंड्स मतलब दोस्तों को, एंड और ऑर्डर्ड, और ऑर्डर्ड मीन्स होता है आदेश देना, देम, और उसने अपने सभी दोस्तों को इकट्ठा किया और उन्हें आदेश दिया। To pursue him, pursue means होता है पीछा करना, मीन्स किसी को पकड़ने का प्रयास करना, कोशिश करना। परस्यू हिम मीन्स अपने दोस्तों को, अपने साथियों को उस बूढ़े लोमड़ी ने इकट्ठा किया और कहा कि जाके उस जो बफेलो है, जो भैंस है, उसका पीछा करो, उसे पकड़ने की कोशिश करो। All other fox, all means सभी, अदर दूसरे, फॉक्सेस जो लोमड़ी थे, फॉलोड हिम, फॉलोड मतलब पीछा किए, हिम उस भैंस का पीछा करने लगे। सो that इस तरह से, they could not be seen, they could not be seen मतलब उन्हें देखा नहीं जा सकता था, बाय the buffalo, उस भैंस के द्वारा, बफेलो के द्वारा, मीन्स ऐसे वो लोग पीछा कर रहे थे कि वो जो भैंस थी उसे बिल्कुल भी देख नहीं पा रही थी। Then फिर the old wise जो बूढ़ा बुद्धिमान फॉक्स जो लोमड़ी थी, came I, in front of, in front of means होता है सामने, ह्यूज एनिमल्स उस बड़े से जानवर के सामने आई, बफेलो, बफेलो के सामने, उस भैंस के सामने जो बुद्धिमान फॉक्स थी वो सामने आई। ही बॉब्ड, बॉब मीन्स होता है झुकना, मीन्स नतमस्तक होना, हिमसेल्फ अपने अपने सर को झुकाया, बिफोर हिम उस ह्यूज एनिमल के सामने, उस भैंस के सामने अपने सर को नतमस्तक किया, मीन्स उसके सामने झुककर उसका अभिनंदन किया, मीन्स उसे नमस्ते किया। एंड सेड, और कहा, ओ माइटी, माइटी मीन्स होता है पराक्रमी, शक्तिशाली। उसे मीन्स उसे एड्रेस किया, उसे संबोधित किया, बफेलो को ओ माइटी करकर संबोधित किया, मीन्स उसे ओ माइटी कहकर बुलाया, हे पराक्रमी, हे बलशाली। वन मीन्स एक, you have a huge body, you means आपके पास, हैव मतलब पास, अ ह्यूज, ह्यूज मतलब बड़ी, बॉडी बहुत बड़ा शरीर है आपके पास। Will you be our leader, will you be our leader, क्या आप हमारे लीडर बनोगे, मीन्स हमारे नेता बनोगे, लीडर मीन्स नेता, क्या आप हमारे नेता बनोगे। We have no leader, we means हम लोग, have means पास, हम लोगों के पास, नो लीडर मीन्स लीडर नहीं है, नेता नहीं है। That is why, इसलिए, the foxes are indisciplined now. That is why, इसलिए, इस तरह से जो फॉक्सेज हैं, जो लोमड़ियाँ हैं, are indiscipline means अनुशासित हैं, मीन्स कोई भी मैनर नहीं है, मीन्स अपने मन का करती हैं। Now means अब, मीन्स कि अब मतलब कि हमारा कोई लीडर नहीं है, इस वजह से वो हमारी बातों को नहीं सुनती हैं, इधर उधर जो भी अपना मन का रहता है वही करती हैं। The buffalo was baffled, baffled means होता है चकरा जाना, चौंक जाना। बाय this request, इस प्रार्थना से, बाय मीन्स द्वारा, this means यह, रिक्वेस्ट मतलब प्रार्थना से, जो भैंस थी वो बैफल्ड हो गई, चकरा गई, आश्चर्यचकित हो गई। बाय this request, इस प्रार्थना से। सो he said, सो इसलिए भैंस ने कहा, यहाँ पे ही का यूज़ हुआ है, मीन्स वो मेल बफेलो था, मीन्स एक तरह से भैंसा, जो मेल बफेलो होते हैं उन्हें हिंदी में भैंसा कहा जाता है, तो शायद वो भैंसा था। So he said, male buffalo था। सो he said, उसने कहा, I can not remember you. I can not means मैं नहीं जानता, I can not मतलब मैं नहीं जानता, रिमेंबर मतलब याद रखना, you means मैं, रिमेंबर मतलब होता है याद रखना, मैं मीन्स मैं तुम लोगों को नहीं जानता, मैं आप लोगों को नहीं जानता। What is your name, आपका क्या नाम है। What is your name means आपका क्या नाम है। From where, from means से, वेयर मतलब कहाँ, कहाँ से, have you come, आप लोग कहाँ से आए हैं। उस फॉक्स को कह रहा है कि आप लोग कौन हैं, मैं नहीं जानता, आप लोगों का नाम क्या है और आप लोग कहाँ से आए हैं। Why are you giving, why means क्यों, are you giving आप लोग दे रहे हैं, you giving means you मतलब तुम, गिविंग मीन्स देना, मी मुझे, सच ऐसा, एन ऑफरिंग ऐसा मीन्स ऐसा भेंट, ऐसा ऑफर आप लोग मुझे क्यों दे रहे हो। मतलब जो मेल बफेलो था वो तो पूछेगा ही ना कि अचानक से कोई उसको अपना लीडर बनाना चाह रहा है, तो आदमी कोई भी हो चौंक तो जाएगा ही। अचानक से आप चल रहे हैं और अचानक से कोई झुंड आया और कहा कि हम आपको अपना लीडर बनाना चाहते हैं, ये वो, तो कोई भी चौंकेगा। उसी तरह वो मेल बफेलो भी था, वो भी चौंक गया। The old wise fox replied, बूढ़ा बुद्धिमान लोमड़ी, रिप्लाइड उत्तर दिया, रिप्लाइड किया, आंसर दिया, I am a fox, मैं लोमड़ी हूँ। I live, मैं रहता हूँ या रहती हूँ, जो भी हो, इन this forest, इस जंगल में रहता हूँ। I have gone through many books, I have मैंने किया है, गॉन थ्रू, गॉन थ्रू मीन्स होता है रीड थ्रू, पढ़ जाना, मैनी बुक्स, मैंने बहुत सारी बुक्सों को पढ़ा है। गॉन थ्रू मतलब रीड थ्रू, पढ़ना। मैंने बहुत सी बुक्स पढ़ा है, बहुत सी किताबें पढ़ी हैं। देयर जहाँ पे, I have seen मैंने देखा है, वन मस्ट, वन मीन्स एक, अवश्य, have means रहता है, have means पास में, अ गुड मीन्स एक अच्छा, लीडर मीन्स मैंने बहुत सी बुक्स में पढ़ा है कि किसी के पास एक अच्छा लीडर होना ज़रूरी होता है। A good wife, a good wife एक अच्छी पत्नी, एंड अ गुड लाइफ एक अच्छा जीवन। मीन्स कहा, इसमें कह रहा है कि मैंने बुक्स में पढ़ा है कि किसी मीन्स लीडर रहना ज़रूरी होता है। अगर लीडर अच्छा हो तो हम अच्छा जीवन भी व्यतीत करते हैं। वो जो फॉक्स है, जो ओल्ड वाइज फॉक्स है, वो कह रहा है कि मैंने कई बुक्सों में पढ़ा है कि अगर आपके पास एक अच्छा लीडर होता है, एक अच्छा नेता होता है, तो आप बहुत ही अच्छा जीवन व्यतीत करते हैं। मीन्स आपके जीवन में किसी चीज़ की भी कमी नहीं होती है। Because क्योंकि the leader will teach us, जो अब बता रहा है कि लीडर क्यों ज़रूरी होता है। Because क्योंकि the leader, जो लीडर होता है, will teach पढ़ाता है, शिक्षा देता है, टीच मीन्स शिक्षा देता है, पढ़ाता है अस हमें, हाउ कैसे, टू रीच, रीच मीन्स होता है पहुंचना, इन गोल्स, गोल्स मतलब होता है लक्ष्य की तरफ, एम की तरफ, जो हमें क्या करना है उस लक्ष्य तक हमारा लीडर पहुंचाता है हमें। सो इसलिए I have come, मैं आया हूँ, to take you, take you means आपको ले जाने, एज our leader हमारे नेता के रूप में, एज our leader means हमारे नेता के रूप में, जो हमें अच्छी राह पे चला सके, अच्छी राह दिखा सके। The buffalo was stupefied, stupefied means होता है भौचक्का रह जाना, स्तब्ध रह जाना। By the wicked, wicked means होता है खराब, शैतान मीन्स जो नुकसान पहुंचाने वाला, प्लान योजना, of the fox, of means का, the fox means लोमड़ी, लोमड़ी का, जो लोमड़ी की बातों को सुना तो बफेलो एकदम एकदम भौचक्का रह गया, स्तब्ध रह गया। वो मीन्स उसकी ऊपरी बातों को तो सुना था, पर अंदर की जो योजना थी लोमड़ी की, उस योजना से वो बिल्कुल भी जागरूक नहीं था, मीन्स जानता नहीं था, बफेलो बिल्कुल भी जानता नहीं था। ही वह सीम्ड प्रतीत हो रहा था, to be proud, to be means होना, प्राउड गर्व, गर्व महसूस करना, then means फिर जब उसने फॉक्स की बातों को सुना तो एकदम प्राउड फील करने लगा कि अरे वाह, ये तो हम मुझे नेता बनाना चाहते हैं और मेरी बताई हुई राह पर चलना चाहते हैं। तो इस वजह से बफेलो को बहुत ही ज़्यादा प्राउड फील होने लगा, घमंड फील होने लगा। हिज उसका, फेशियल, फेशियल मीन्स चेहरे का, एक्सप्रेशंस हाव भाव, एंड और बॉडी शरीर का, मूवमेंट जो गति थी, प्रूव्ड प्रमाणित कर रही थी, प्रूव्ड मीन्स प्रमाणित कर रही थी। This means यह, जो भी चीज़ें उसके हाव भाव, उसके बॉडी मूवमेंट सब चीज़ प्रूफ कर रहा था, प्रमाणित कर रहा था कि वो एकदम घमंड में चूर हो गया है, मीन्स बहुत ही घमंडी हो गया है जो बफेलो है। The old बूढ़ा, वाइज बुद्धिमान, फॉक्स लोमड़ी, रियलाइज्ड महसूस किया, दैट कि बफेलो जो भैंस है, वाज मीन्स था, इम्प्रेस्ड प्रभावित, इम्प्रेस्ड मतलब प्रभावित, बाई मीन्स द्वारा, हिज उसके, स्वीट मीठे वर्ड्स, उसके मीठे वर्ड्स में, उसके मीठे शब्दों में, शब्दों से जो बफेलो है एकदम इम्प्रेस्ड हो गया, प्रभावित हो गया, मीन्स उसकी बातों में जो भैंस है एकदम आ गया। The old wise fox said, बूढ़ा बुद्धिमान लोमड़ी ने कहा, ओ माइटी हे पराक्रमी, we have हम लोगों ने, प्रिपेयर्ड, प्रिपेयर्ड मीन्स तैयार किया है, एवरीथिंग मीन्स हर चीज़, फॉर the, for means लिए, the coronations, coronations means होता है ताजपोशी, राज तिलक, जिस सेरेमनी, सेरेमनी मीन्स समारोह, मीन्स जहाँ जिसमें आपको क्राउन पहनाया जाएगा, मुकुट पहनाया जाएगा, वो समारोह की हम लोगों ने तैयारी की है। प्लीज़ कृपया, come with me, come with me मतलब हमारे साथ आइए, मेरे साथ आइए, एज जैसा कि, ऑल मीन्स सभी, योर आपकी, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट्स मीन्स होता है जनता, प्रजा, आर वेटिंग इंतज़ार कर रही है, फॉर you आपका इंतज़ार कर रही है। हम लोगों ने एक राज तिलक समारोह रखा है जहाँ पे आपका राज तिलक किया जाएगा और चल मेरे साथ आइए और वहाँ पे आपकी जो जनता है वेट कर रही है, इंतज़ार कर रही है आपका। We want हम चाहते हैं, टू क्राउन, क्राउन मीन्स होता है ताजपोशी करना, मुकुट पहनाना, यू आपको, as our king, as means हमारे राजा के रूप में, टुडे आज ही, मीन्स आज ही हम आपको अपना राजा बनाना चाहते हैं। The buffalo was now blind with pride, जो भैंस थी, बफेलो था, वाज था, नाउ अब, ब्लाइंड, ब्लाइंड मीन्स होता है अंधा हो जाना, विथ प्राइड, प्राइड मीन्स घमंड के साथ, अब वो घमंड में अंधा हो गया। He said उसने कहा, tell me, tell me means बताओ मुझे, वेयर कहाँ पे, they are waiting कहाँ पर जनता वेट कर रही है, They means way, are waiting, वे कहाँ पे वेट कर रही हैं, जनता कहाँ पे वेट कर रही है। मीन्स इतना वो घमंड में चूर हो गया कि अब उसे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था कि क्या साजिश मेरे लिए रची गई है, उसे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। The old wise fox, बूढ़ा बुद्धिमान लोमड़ी, टुक ले गया, the buffalo, buffalo को ले गया, इनटू, इनटू मीन्स में, the deep forest, एक घने जंगल में ले गया। The place, place जगह, वास था, ग्लूमी, ग्लूमी मीन्स अंधकार में, बहुत ही अंधेरा था। देयर वहाँ पे, जहाँ पे फॉक्स ले गया बफेलो को, वहाँ पे एकदम ही अंधकार भरा पड़ा था। The fox said, लोमड़ी ने कहा, ओ माइटी, हे पराक्रमी बफेलो, प्लीज़ कृपया, स्टॉप रुकिए, कृपया रुकिए, वेन जब, I will tell you, मैं आपको बताऊंगा। मतलब लोमड़ी भैंस को जंगल में ले गया और उसको कहा कि यहीं पे रुकिए, अब मैं आपको आगे बताता हूँ कि क्या करना है। Then फिर, I will call, मैं बुलाऊंगा, I will call means बुलाऊंगा, my friend अपने दोस्तों को, there means वहाँ पे, आप यहीं पे रुकिए और मैं अपने दोस्तों को बुलाऊंगा अभी यहाँ पे। सो अतः the fox stepped ahead, stepped ahead means होता है आगे बढ़ना। फॉक्स जो लोमड़ी था आगे बढ़ा, एंड और the buffalo followed him, और बफेलो उसके पीछे चलने लगा। जैसे जैसे लोमड़ी चल रहा था उससे पीछे पीछे बफेलो भी चलने लगा। सून जल्द ही, they reached, वे पहुंच गए, to the marshy ground. Marshy मतलब होता है धसाऊ, दलदली ग्राउंड, दलदली ज़मीन के पास वे लोग पहुंच गए। चलते चलते वे लोग दलदली भूमि के पास पहुंच गए। सडनली अचानक, the buffalo, जो बफेलो था, भैंस था, फेल इनटू गिर गया, फेल इनटू मीन्स गिर गया, the muddy water, muddy means कीचड़ वाले पानी में गिर गया, मडी मीन्स कीचड़ वाले पानी में, मिट्टी वाले पानी में वो गिर गया, उस मार्शी लैंड में गिर गया। सो इसलिए अतः his feet, उसके जो पैर थे, gutted down, gutted down means नीचे धंसने लगे, मीन्स नीचे जो दलदली भूमि थी जब उसमें भैंस घुसी तो उसके पैर एकदम नीचे धंसने लगे। ड्यू टू मीन्स कारण से, the gloomy अंधकार में मीन्स बहुत ही अंधेरा था, एंड और डार्क एटमॉस्फेयर और एकदम गहरा वातावरण भी था, मीन्स एकदम जो वहाँ का एकदम अंधकार में पूरा जगह थी और जंगल भी अंधकार में था और वातावरण भी अंधकार में हो गया था, मीन्स थोड़ा रात हो गई थी। He could not clearly, he could not clearly means वह साफ साफ नहीं देख सका, clearly he could not clearly see, वह साफ साफ नहीं देख सका। वेयर, वेयर मीन्स जहाँ, he was going, जहाँ पे वो जा रहा था, वो कहाँ पे जा रहा है वो बिल्कुल भी उसे समझ में नहीं आ रहा था, क्योंकि जंगल भी एकदम घना था और एकदम वातावरण भी एकदम अंधकार में हो गया था, मीन्स अंधेरा हो गया था, इस वजह से उसे कुछ भी पता नहीं चल रहा था कि वो कहाँ जा रहा है।
He said to the fox, buffalo ने फॉक्स से कहा, लोमड़ी से कहा, I am gutted down, मैं धंस रहा हूँ। गटेड डाउन मीन्स मैं नीचे जा रहा हूँ। प्लीज़ कृपया, हेल्प मी मेरी सहायता करो, आउट बाहर आने में, कृपया मेरी सहायता करो इससे मुझे बाहर निकालने में। The wise old fox, बुद्धिमान बूढ़ा लोमड़ी, स्टार्टेड शुरू कर दिया, लाफिंग मीन्स हंसना शुरू कर दिया। जब बफेलो ने सहायता मांगा उस लोमड़ी से तो वो मुस्कुराना शुरू कर दिया, हंसना शुरू कर दिया। Then फिर he gave a hint, he gave वह दिया, गिव का पास्ट टेंस है, दिया, अ हिंट एक संकेत दिया, हिंट मीन्स संकेत दिया। ऑल सभी, अदर दूसरे, फॉक्सेस जो लोमड़ी थे, रश्ड, रश्ड मतलब एक जोश में आना, टुवर्ड्स की ओर ही मीन्स पूरे एक धक्के से, एक जोर से वे लोग सारे बफेलो की तरफ बढ़ने लगे, भैंस की तरफ बढ़ने लगे। ऑल ऑफ देम मीन्स वे सभी, टुगेदर साथ में, अटैक्ड प्रहार किए, the sinking, sinking means होता है डूबते हुए, बफेलो के ऊपर। वे जितने भी ये लोमड़ी थे पूरी गैंग के साथ उन्होंने बफेलो पर आक्रमण कर दिया, भैंस पे आक्रमण कर दिया। In no time, in no time means बिल्कुल भी समय नहीं लगा, the buffalo died, जो बफेलो था मर गया। The fox लोमड़ी है torn off, torn off means होता है फाड़ना, लार्ज पीस मीन्स एक बड़ा हिस्सा, एक बड़ा पीस ऑफ his flesh, उसके मांस का एक बहुत बड़ा हिस्सा फाड़ लिया, मीन्स खाने के लिए ले लिया। दस इस प्रकार the young एक युवा, इमेच्योर अनडेवलप्ड बफेलो जो विकसित न हुआ हो वो भैंस, लर्नड सीखा, अ गुड लेसन एक अच्छा पाठ पढ़ा। मतलब उन फॉक्स ने अपने जाल में एक सिंपल से इमेच्योर बफेलो को फंसा लिया और उसे अपना शिकार बना लिया। सो ये स्टोरी हमें ये सीख देती है कि हमें ज़्यादा मीठा बोलने वालों के जाल में बिल्कुल भी नहीं फंसना चाहिए। अगर हम ज़्यादा मीठा बोलने वालों के जाल में फंस जाएंगे तो पता ही है क्या होता है कि ज़्यादा मीठा होने से शुगर हो जाता है। उसी प्रकार जो ज़्यादा मीठा बोलते हैं वो पीठ पीछे वो बहुत ही जहर घोलते हैं, मीन्स उनके दिमाग में क्या चल रहा है वो कुछ भी पता नहीं चलता है, क्योंकि वो तो सामने से एकदम मीठा मीठा बोलते हैं पर बाद में वो छुरी पीठ पीछे ही मार देते हैं। सो आज की स्टोरी हमारी समाप्त होती है। स्टोरी कैसी लगी कमेंट करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.